आज हम जानेंगे कि संन्यास लेने के बाद या दीक्षित हो जाने के बाद जैन साधु साध्वी की चर्या कैसी होती है। संन्यास लेने के बाद वे क्या करते हैं, कैसे रहते हैं, बीमार होने पर क्या करते हैं, पूरा दिन कैसे व्यतीत होता है, कैसी साधना चलती है इत्यादि। जैन साधुओं का संन्यास जीवन सबसे कठिन है। कठिन इसलिए क्योंकि इसमें सूक्ष्म से सूक्ष्म अहिंसा का पालन कैसे हो, इस पर ज़्यादा ध्यान केंद्रित होने के कारण जैनों के संन्यास को ग्रहण करना या स्वीकार करना हर एक के बस की बात नहीं है। बहुत ही कठिन मार्ग है महावीर के संन्यास जीवन में शामिल होना। इसके बावजूद कर्मों के क्षयोपशम से कई वीर लोग इस पथ को अपनाते हैं और चल पड़ते हैं मुक्ति मार्ग की ओर। तो दीक्षित हो जाने के बाद उनका एक पाठ्यक्रम होता है आगम स्वाध्याय का। जैसे एक महीने का दीक्षित साधु अमुक आगम पढ़ सकता है, दो महीने का दीक्षित उसके आगे का। तो इस तरह आगम स्वाध्याय का क्रम दीक्षा पर्याय के अनुसार चलता है। नव दीक्षित को बड़े साधुओं के साथ रखा जाता है ताकि वे साधु जीवन की सारी चर्या ए टू जेड अच्छे से सीख सके और जीवन में उतार सके। उसके बाद नव दीक्षित साधु की रुचि के अनुसार वो अपना मार्ग चुन सकता है। जैसे किसी को लंबी तपस्या या तप करना अच्छा लगता है तो वो अपनी तरह तरह की तपस्याओं में लग जाता है। किसी को पढ़ने पढ़ाने में या स्वाध्याय में रुचि है तो वो आगम ग्रंथों के गहन अध्ययन में लग जाता है। कोई नवदीक्षित एकांत प्रिय है तो वो ध्यान साधना में लग जाता है। अगर किसी को सेवा कार्यों में रुचि है तो वो सेवा में लग जाता है। तो इस तरह से कोई लेखन में तो कोई गायन में तो कोई कला में अपनी रुचि के अनुसार लक्ष्य निर्धारित कर लेते हैं और फिर अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय उसमें लगा देते हैं। एक जैन साधु शाम को सूर्यास्त के बाद न कुछ खा सकते हैं और न ही पी सकते हैं, न दवा इत्यादि ले सकते हैं, चाहे वे कितने ही बीमार ही क्यों न हो। ये नियम उन्हें अनिवार्य रूप से पालन करना होता है। इसके साथ पैदल यात्रा होती है। वे चातुर्मास के चार महीने एक जगह पर रुकते हैं, शेष समय पद यात्रा करते हैं। अपने कपड़े हाथों से सीलते हैं और खुद के कपड़े हाथों से खुद धोते हैं। भोजन के बाद अपने बर्तन भी खुद साफ करते हैं। बालों के बढ़ जाने पर उनका हाथों से लुंचन करते हैं, किसी नाई के पास नहीं जाते। सुबह में एक बार और शाम को सूर्यास्त के बाद दूसरी बार, दिन में दो बार प्रायश्चित या प्रतिक्रमण करते हैं ताकि दिन भर में जो भी अतिचार या दोष लगा हो तो वो निष्फल हो जाए। ये दो बार का प्रतिकम प्रतिक्रमण जिंदगी भर के लिए चलता है।
भोजन के लिए दिन में दो बार भिक्षार्थ जाना पड़ता है घर घर। इन सब कामों को करने के लिए वे किसी प्रकार का वाहन या व्हीकल यूज़ नहीं करते। उनका पूरा जीवन स्वावलंबी होता है। अपनी चर्या के साथ गृहस्थों को प्रतिबोध देना, प्रेरणा देना भी संन्यास का एक अंग है, क्योंकि साधु गृहस्थों के सहयोग से अपनी जीवन यात्रा चलाता है, इसलिए रिटर्न में वो गृहस्थों को संयम मार्ग से मोक्ष मार्ग की तरफ कैसे बढ़े इसका मार्गदर्शन देते हैं। तो इस तरह से एक जैन साधु पठन पाठन, नियम पालन, भिक्षाचर्या, प्रतिक्रमण, पाद विहार, अपनी निजी चर्या एवं लोगों की सार संभाल करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।